namaste doston, main dropati Sharma स्वागत करती हूँ आपकी अपनी चैनल mummy ke rasoi में। तो चलिए हम एक और आज यूनिक डिश बनाते हैं आलू गोभी का, जो इतना चटपटी और मज़ेदार लगता है, झटपट बनता है, बनने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप ये आलू सब्जी बस सिर्फ हम एक चम्मच ऑयल से बनाएंगे। ये आलू और गोभी आप बना के एक बार खाइएगा तो बार बार आपका मन करेगा। तो चलिए हम बनाने का प्रोसेस चालू करते हैं। उसके लिए ना हमने ढाई सौ ग्राम गोभी, दो आलू को कट किया, दो टमाटर, एक छोटा साइज मीडियम साइज का हमने प्याज ले लिया, दो तीन मिर्च, हरी मिर्च, दो तेज़पत्ता, थोड़ा सा दालचीनी, लौंग और काली मिर्च, हम एक साथ ही इसे थोड़ा सा नमक ऐड किया। अभी हम इसे बॉईल करेंगे। नमक और हल्दी मिक्स कर देते हैं। नमक हल्दी हम डाल दिए इसमें। तो चलिए इसे हम बॉईल कर लेते हैं, मिला के हल्का सा हम बॉईल करना। आप एक बार इस तरीके से सब्जी बना के देखने का, ट्राई करने का, इतना चटपटा मज़ेदार ये सब्जी लगता है, झटपट होता है। देखिए हमने अपना हो गया हमारा बॉईल। देखिए हमारा आलू प्याज टमाटर का छिलका भी निकल गया, हमारा प्याज भी सॉफ्ट हो गया। तो देखिए चलिए हम पहले टमाटर को बाहर निकालते हैं, क्योंकि टमाटर देखिए ऐसे ही होना चाहिए जिससे टमाटर अच्छे से छिलका उसका बाहर आ जाए। देखिए कितना अच्छे से छिलका उसका बाहर आ गया। तो चलिए हम इसे पहले अलग-अलग सब निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमने सब निकाल लिया और प्या हम टमाटर से छिलका बाहर कर लेते हैं। और हम ये देखिए हम इसे तेज पत तेज पत्ता को बाहर निकाल देंगे क्योंकि उसका फ्लेवर आ गया। आप चाहे तो दालचीनी और काली मिर्च लौंग को भी निकाल सकते हैं, लेकिन इसी के साथ ग्राइंड कर दीजिए, इसका और अच्छा आता है। इसे हमने चॉप कर लिया। देखिए कितना इजीली हमारा ये सॉफ्ट हो गया, निकल रहा है। देखिए हमारा ऑनियन भी हो गया है। तो चलिए हम इसे अब पेस्ट बनाएंगे, ठंडा करके उसके बाद पेस्ट बनाएंगे। इन सभी को हम पहले ठंडा होने देते हैं, उसके बाद हम इसका पेस्ट बनाएंगे। देखिए हमारा आलू और गोभी भी हम साइड में रखा और ये पानी जो हमने बॉईल किया उसे हम फेंकेंगे नहीं, उसको हम बाद में ग्रेवी में इस्तेमाल करेंगे थोड़ा थोड़ा करके। चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए हमने मिक्सी के जार में दे दिए।
अभी हमारा पेस्ट बन के रेडी है। तो चलिए अभी हम बनाने, हम अपना आलू गोभी बनाने का प्रोसेस चालू करते हैं। उसके लिए हमने उसी कढ़ाई ले लिया और गैस को गर्म कर लिया। अभी इसमें हम तेल ऐड करेंगे। हम ज़्यादा तेल नहीं, बस एक चम्मच, ये देखिए हम बस एक चम्मच ही तेल ऐड करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं। इतना कम तेल में और इतना मज़ेदार ये रेसिपी बनता है। आप बना के ट्राई करके हमें बताइएगा जो कैसा लगा। ये देखिए हमने इसमें थोड़ी सी आधी चम्मच के बराबर हमने जीरा ऐड कर दिए और ये चम्मच से हमने तेल लिए थे। ये देखिए ये हमारा जीरा हो चुका है। तो चलिए जो हमने पेस्ट बनाया है ना, वही हमें इसमें ऐड कर देते हैं। बस अभी ये पेस्ट को हम एक मिनट मिला लेते हैं अच्छे से और उसके बाद हम अपना सारा मसाला इसमें ऐड करेंगे। तो बस हमें एक मिनट ही मिलाना है क्योंकि हमारा मसाला ऑलरेडी कुक है, ये पका हुआ है, तो इसे बनने में टाइम भी नहीं लगता है, झटपट पाँच से सात मिनट में बन जाता है। हमने पहले एक चम्मच, देखिए हम छोटी चम्मच से एक चम्मच भर के हमने धनिया पाउडर लिया। अभी एक चम्मच हम कस, कश्मीरी लाल मिर्च, ये मिर्च तीखा नहीं होता है, आप अपना रेगुलर वाला भी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। हमने आधी चम्मच से थोड़ी कम हल्दी लिया। चलिए ये तीनों चीज़ को हम इसमें मिक्स कर देते हैं। हम बाद में जीरा पाउडर भी ऐड करेंगे, तो पहले हम बस ये तीनों मिक्स करते हैं। हम ज़्यादा इसमें मसाला भी नहीं इस्तेमाल करेंगे और इतना मज़ेदार और झटपट बनने वाला ये रेसिपी tasty है। देखिए हमने कितना अच्छे से मिला लिया। अभी इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक भी हम अपने अकॉर्डिंग डालेंगे क्योंकि हमने बॉईल करते टाइम पे भी नमक डाला था, तो वो ध्यान रख के आप उस हिसाब से नमक कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो ये देखिए हमने नमक डाल दिया। अब इसमें हम दो से तीन चम्मच पानी ऐड करके मिला लेते हैं इसे इसे अच्छे से। इसे हम अभी लो फ्लेम पे पकाएंगे। अभी थोड़ा हम इसे मसाला को लो फ्लेम पे चलाते हुए पका, पकाएंगे। ये देखिए हमने मसाला को पका लिया। इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे हम जीरा पाउडर। बस आप गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने बस सिर्फ जीरा पाउडर ऐड किया। चलिए हम अपना गोभी डाल देते हैं। अभी इसे हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया, हमारा गोभी में से भी पानी बाहर आ गया है। देखिए मिलाते मिलाते नम अभी इसे हम ढक के बस एक मिनट तक पका कर लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा हमारा भाजी देखने में ही लग रहा है ना। हमारा एक मिनट भून चुका है तो चलिए अब इसमें हम थोड़ी सी ग्रेवी ऐड करते हैं। आप अपने अपने अकॉर्डिंग जितना आप ग्रेवी इसमें रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसमें ग्रेवी ऐड कर दिए। बस जो मसाला हमने भून के रखे थे फ्लावर जो उबाल, हमने उबाला था ना भाजी, वो पानी आप थोड़ा सा डालिए। अभी हमने सारा हमने ऐड कर दिया। बस हम इतना ही ग्रेवी रखेंगे और इसे हम लो, अभी हम हमने हाई पे फ्लावर डालने के बाद पकाया। अभी हम इसे लो कर देते हैं, मीडियम करते हैं, लो नहीं मीडियम करके ढक के बस दो मिनट पकाएँगे। ये देखिए, वाह, देखिए कितने अच्छा हमारा हमने लो पे ही पकाया। देखिए कितना अच्छा हो गया, हमारा तेल भी साइड आ गया। तो देखिए हमारा भाजी बन के रेडी है। तो चलिए हम इसे धनिया पत्ता डाल दिया, अभी गर्मा गर्म सर्व करते देखिए कितना मज़ेदार झटपट कम तेल मसाले वाला बनने वाला रेसिपी। तो चलिए इसी तरह से मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बाजू में बेल आइकन को दबाना मत भूलिए और लाइक कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।